हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त sajid alvi। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको 38 छाती के हिसाब से kurti cutting करना बताएंगे। इससे पहले वीडियो में हमने आपको 30, 32, 34 और 36 कुर्ती के हिसाब से कटिंग करना बताई थी, जिन सभी का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज इस वीडियो में हमको 38, 38 इंच की छाती की kurti cutting करना बताएंगे। तो पहले हम आपको यहाँ पर इसका साइज़ बता, बता देते हैं। हमारी कुर्ती की जो लंबाई होगी वो यहाँ पर 38 इंच होगी और इसकी छाती भी यहाँ पर 38, 38 इंच है। कमर का साइज़ यहाँ पर इसमें 35 इंच है, 35, और इसका जो हिप साइज़ है वो यहाँ पे 40 इंच है। आस्तीन की जो लंबाई होगी वो 6 इंच होगी और आस्तीन की मोरी या फिर इसको हम गोलाई बोलते हैं वो यहाँ पे 14 इंच है, 14 इंच है। हमारा पल्ले की चौड़ाई यहाँ पर 20 इंच होगी, आगे के गले लंबाई यहाँ पर 6 इंच होगी और पीछे के गले की लंबाई यहाँ पर 7 इंच होगी। तो चलिए अब हम आपको कटिंग करना बताते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये 2 मीटर कपड़ा है, इसको हम पहले ऐसे करके खोल देंगे। ये देखिए 2 मीटर कपड़ा में यहाँ पे हमारा इस तरीके से ये खुल गया है, ऐसे खोला 2 मीटर कपड़ा। अब आपको अपने इस कपड़े को यहाँ पर इस तरीके से ये ऐसे फोल्ड करना है हमेशा की तरह। सबसे पहले हम यहाँ पर अपना जो है इसका फ्रंट और बैक के लिए कपड़ा निकालेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो ये हिप साइज़ है, देखिए इसमें आपको फ्रंट और बैक निकालना है। हमारे यहाँ पे जो हिप साइज़ है 40 इंच है, 40 का जो आधा हिस्सा होता है पल्ले का साइज़ यहाँ पर 20 इंच हुआ। तो आपको यहाँ पर पल्ले के हिसाब से या फिर हिप के हिसाब से इसको कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पे 20 इंच हमारा ऐसे पल्ला होगा इस प्रकार से। इसमें आपको कम से कम चार, पाँच से छः इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है। पाँच इंच ले सकते हैं, छः इंच भी ले सकते हैं, जैसे कि हमने आपको पहले वीडियो में बताया है। उन सभी वीडियोस का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर हमने 5 इंच एक्स्ट्रा ले लिया है, सेम ही 5 इंच एक्स्ट्रा यहाँ से लेंगे, मतलब 25 इंच लेंगे और इसको कटिंग कर देंगे। देखिए ये हमारा कुर्ती का फ्रंट और बैक हुआ। अब आपको सबसे पहले तो अपने इस कपड़े को ऐसे बिछाइए और इसको अपने पूरे कपड़े को इस प्रकार से ये फोल्ड कर दीजिए। ये आपकी कुर्ती का फ्रंट और बैक होगा। अब इसको यहाँ पर ऐसे मोड़ दीजिए। अब इसके बाद में आपको ऊपर की तरफ इसमें ऐसे निशान लगाना है, शोल्डर का निशान, जहाँ पर आपका तीरा आएगा, ऐसे मार्क लगाएंगे। और अब आपको इसमें ऊपर से लेकर नीचे तक कुछ मार्किंग करनी है अपनी पूरी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग, जैसे कि ऊपर से लेकर नीचे की तरफ यहाँ पर 7 इंच पर निशान लगाएंगे, जहाँ पे हमारा शो, यहाँ पे हमारा ब्रेस्ट आएगा या फिर आर्म होल आएगा। इसके बाद यहाँ पर निशान लगाएंगे 14.5 इंच पर, यहाँ पर हमारी कमर आएगी। इसके बाद यहाँ पर निशान लगाएंगे 20.5 इंच पर, जहाँ पे हमारा हिप साइज़ आएगा। और इसके बाद में जो आपकी लंबाई है, आपको लंबाई के अकॉर्डिंग निशान लगाना है। हमारे यहाँ पे जो लंबाई है वो 38 इंच है, 38 इंच है। हम यहाँ पर इसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, 38.5 पर ऐसे मार्क लगाएंगे। अब आपको इन सभी निशानों को ऐसे करके सीधा कर देना है।
जिस तरीके से हमने आपको ये नाप बताया है, अगर आपका नाप इसी तरीके से बिल्कुल सेम यही नाप है तो आपको बिल्कुल ऐसे ही कटिंग कर देना जैसे हम कटिंग कर रहे हैं, आप कहीं भी कम ज़्यादा नहीं करना है। और बाकी छोटे और बड़े साइज़ की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में जो बाकी वीडियोस का हमने आपको लिंक दिया हुआ है वहाँ से जाके आप बाकी वीडियोस देख सकते हैं, जहाँ पर हमने आपको और छोटे साइज़ की kurti cutting करना बताया हुआ है इस प्रकार से। अब यहाँ पे हम अपना जो शोल्डर लेंगे, हम यहाँ पर शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे साढ़े छः इंच, सिक्स पॉइंट हाफ इंच। आपको भी सेम ऐसे ही करना है, हाँ, इसी साइज़ में। नीचे निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच पर, फाइव पॉइंट फाइव इंच, ऊपर से एक इंच कम। अब यहाँ पर निशान लगाएंगे अपनी ब्रेस्ट का निशान। हमारे यहाँ पर जो ब्रेस्ट साइज़ है वो अड़तीस इंच है। अड़तीस का जो चौथाई भाग होता है वो यहाँ पर साढ़े नौ इंच होगा, नाइन पॉइंट हाफ इंच होगा। लूजिंग के लिए हम यहाँ पर इसमें एक इंच ऐसे करके एक्स्ट्रा लेंगे, आपको वैसे ही करना है। हमारे जहाँ पर कमर साइज़ है वो थर्टी फाइव इंच है, पैंतीस इंच है। पैंतीस का चौथाई भाग होता है यहाँ पर पौने नौ इंच, नाइन इंच से क्वार्टर इंच कम ऐसे। और इसमें भी आपको यहाँ पर पौना इंच एक्स्ट्रा लेना है। हमने ऊपर एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, यहाँ पर पौना इंच एक्स्ट्रा लेंगे, मतलब कि एक इंच से एक इंच से थोड़ा कम। हमारे यहाँ पे जो हिप साइज़ है वो चालीस इंच है। चालीस का चौथाई भाग होता है यहाँ पर दस इंच। यहाँ पर हम कोई भी एक्स्ट्रा नहीं लेंगे, जो आपका साइज़ है वही लेंगे। इसके बाद में हमारे पल्ले का साइज़ यहाँ पर बीस इंच है। हमेशा पल्ला आपका जितना निशान आपने हिप में लगा है उतना निशान नीचे नीचे होता है, मतलब कि दस इंच ऊपर है तो दस इंच नीचे होगा, ऐसे करके। अब आपको इन सभी मार्कों को सीधा कर देना है। पहले अपने हिप और पल्ले के निशान को मिलाएंगे और इसके बाद में जो बाकी मार्क है आपके इनको मिलाएंगे। अब इसके बाद में जो ऊपर शोल्डर की तरफ आपको यहाँ पर ऐसे आधा इंच का ऐसे डाउन देना है और यहाँ पे आपको इस प्रकार से ये गोलाई देनी है, ऐसे गोलाई दी है। अब हम यहाँ पर पहले अपना ऊपर का पार्ट कटिंग करेंगे निशान के अकॉर्डिंग, अपना आर्म भी काट देंगे। देखिए हमारा फ्रंट पीस कट गया है। अब पीछे की तरफ जो आपका बैक पार्ट है, बैक पार्ट को हमेशा आपको आगे वाले पार्ट से बड़ा काटना होता है, बड़े साइज़ में, मतलब पैंतीस ब्रेस्ट से ऊपर ऊपर साइज़ में, सभी साइज़ में आपको ऐसे बैक पार्ट को लंबा काटना पड़ेगा। और यहाँ पर भी आपको ऐसे करके बैक पार्ट को ज़्यादा काट देना है। अब यहाँ पे जो आपका निशान लगे हैं, निशान से करीब डेढ़ इंच आपको एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए ऊपर से लेकर नीचे तक कपड़े को काट देना है। ये देखिए दोस्तों, ये कटिंग कर दिया है। अब इसके बाद में आपको नीचे से कपड़े को बराबर करना पड़ेगा। यहाँ पे जो आपका लंबाई का निशान लगा हुआ है इसमें आपको करीब करीब तीन इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेके बाकी पूरे कपड़े को काट के बराबर कर देना है। फिर इसके बाद में आपको एक कट यहाँ पे लगाना है लंबाई में, एक कट आपको हिप में लगाना है और एक कट आपको ऊपर यहाँ पे लगाना है जहाँ पे आपकी ब्रेस्ट आई है इस प्रकार से। तो ये आपकी कुर्ती यहाँ पे कम्प्लीटली cutting हो चुकी है। अब इसके बाद में जो आपका बाकी बचा हुआ कपड़ा है, इस बाकी बचे हुए कपड़े में से आपको अपनी आस्तीन cutting करनी है। ये हमने अपने कपड़े को इस प्रकार से ये ऐसे मोड़ा, ऐसे फोल्ड किया कपड़े को। अब आपको फिर इसको इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। यहाँ पे आपको ऐसे करके निशान लगाना है, एक ऊपर और एक नीचे। फिर इसके बाद में यहाँ पे जितनी भी आपकी आस्तीन है, आपको आस्तीन की लंबाई का निशान लगाना है। यहाँ पे हमारी आस्तीन का जो साइज़ है यहाँ पर छः इंच है। हम यहाँ पर साढ़े छः इंच पर आधा इंच एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। ये हमने निशान यहाँ पर आएगा, ऐसा इसको ऊपर निशान लगाया। फिर इसके बाद यहाँ पर सवा तीन इंच पर यह आपकी आर्म होल का निशान होगा, ऐसे मार्क लगा देंगे और अब इस निशान को ऐसे करके ये सीधा कर देंगे। अड़तीस आपकी ब्रेस्ट है तो अड़तीस इंच ब्रेस्ट में आपका जो आर्म होल होगा यहाँ पर आठ इंच होगा, तो यहाँ पर एट इंच निशान लगाएंगे। हमारा यहाँ पर मोहरी है वो यहाँ पर चौदह इंच है, चौदह का जो हाफ होगा यहाँ पर सात इंच होगा, सेवन इंच होगा। ये देखिए छः इंच आपके आस्तीन की लंबाई और आपकी चौदह इंच की आपकी मोहरी। अब इस मार्क को ऐसे करके सीधा कर देंगे और ऊपर से भी मार्क को ऐसे करके टच कर देंगे। गोलाई में मिलाना है आपको उसको। ये आपकी कुर्ती यहाँ पे cutting हो चुकी है। अब इसके बाद में नीचे आते हैं। नीचे की तरफ यहाँ पे आपका जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, इस कपड़े को हम यहाँ पर ऐसे करके ये काट देंगे। ऊपर की तरफ एक कट यहाँ पे लगाएंगे, एक कट इसमें यहाँ पे लगाएंगे और एक कट इसमें यहाँ पर ये लगाएंगे। आप इसको खोल देंगे और यहाँ पे आपको एक गोलाई देनी है, करीब आधा इंच का कपड़ा काट देना है। ये हमारी आस्तीन यहाँ पे cutting हो चुकी है। और बाकी जो नीचे का ये पूरा कपड़ा है ये आपका नॉर्मल तुरपाई के लिए ऐसे फोल्ड होने वाला कपड़ा है। तो ये आपकी कुर्ती की cutting ऐसे हो चुकी है। इसी प्रकार से आप, अगर आपका भी साइज़ यही वाला है तो आप इसको नॉर्मली cutting कर सकते हैं। और इसके अलावा हम कुछ और वीडियोस आपके सामने लेकर आने वाले हैं जो कि इससे बड़े साइज़ में भी होंगे और कुछ ब्लाउज़ की cutting भी हम आपको दिखाएंगे इनके बाद में। तो अगर आपको वो सभी वीडियोस भी देखनी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और छोटे साइज़ की cutting की वीडियोस देखने के लिए आप हमने जो पहले वीडियोस बनाए थे उन सभी का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, thank you and take care. ये हमारा बचा हुआ कपड़ा है जो कि हमारे नेक वगैरह बनाने में काम आ जाएगा।